मत्ती रचित सुसमचार बाईस्वाध्याए इस पर ईश्यू फिर उनसे द्रश्टान्तों में कहने लगा, स्वर्क का राज उस राजा के समान है, जिसने अपने पुत्र का ब्याह किया, और उसने अपने दासों को भेजा कि नेवताहारियों को ब्याह के भोज में बुलाएं परंतु उन्होंने आना न चाहा, फिर उसने और दासों को यह कहकर भेजा कि नेवताहारियों से कहो, देखो, मैं भोज तयार कर चुका हूँ, और मेरे बैल और पले हुए पश्यू मारे गए हैं, और सब कुछ तयार है, ब्याह के भोज में आओ, परंतु वे बेपरवाई करके चल दिये, कोई अपने खेत को, कोई अपने विववार को, और उने जो बच रहे थे, उसके दासों को पकड़ कर उनका अनादर किया और मार डाला, राजा ने क्रोध किया, और अपनी सेना भेज कर उन हत्यारों को नाश किया, और उनके नगर को फूक दिया, तब उसन इतने लोग तुम्हें मिले, सब को ब्याह के भोज में बुला लाओ। तब राजा ने सेवकों से कहा, इसके हाथ पाउं बांध कर उसे बाहर अंध्यारे में डाल दो, वहां रोना और दात पीसना होगा, क्योंकि बुलाए हुए तो बहुत परंतु चुने हुए थोड़े हैं। आर्ग सच्चाई से सिखाता है, और किसी की परवाह नहीं करता, क्योंकि तु मनुश्यों का मुह देख कर बाते नहीं करता, इसलिए हमें बता, तु क्या समझता है, कैसर को कर देना उचित है की नहीं। इश्यों ने उनकी दुष्टता जान कर कहा, हे कप्टियो, मुझे क्यों परखते हो, करका सिक्का मुझे दिखाओ। तब वे उसके पास एक दिनार ले आए, उसने उनसे कहा, यह मूर्ती और नाम किस का है, उन्होंने उससे कहा, कैसर का, तब उसने उनसे कहा, जो कैसर का है, वे कैसर को, और जो परमेश्वर का है, वे परमेश्वर को दो, यह सुनकर उन्होंने अचम्भा किया, और उसे छो की जो कहते हैं कि मरे हुऊं का पुनुरुथान है ही नहीं उसके पास आये और उससे पूछा कि हे गुरु मूसा ने कहा था कि यदि कोई बिना संतान मर जाए तो उसका भाई उसकी पत्नी को ब्याह करके अपने भाई के लिए वंश उत्पन करे अब हमारे यहां साथ भाई थ पहला ब्याह करके मर गया और संतान न होने के कारण अपनी पत्नी को अपने भाई के लिए छोड़ गया इसी प्रकार दूसरे और तीसरे ने भी किया और सातों तक यही हुआ सब के बाद वहस्त्री भी मर गयी सो जी उठने पर वह उन सातों में से किस की पत्नी होगी क्यों ने उन्हें उत्तर दिया कि तुम पवित्र शास्त्र और परमेश्वर की सामर्त नहीं जानते इस कारण भूल में पड़ गये हो क्योंकि जी उठने पर ब्याशादी नहोगी परंतु वे स्वर्ग में परमेश्वर के दूतों की नाई होंगे परंतु मरे हुओं के जी उठने के विश्वर में क्या तुमने यह वचन नहीं पड़ा जो परमेश्वर ने तुमसे कहा कि मैं इब्राहिम का परमेश्वर और इसहाग का परमेश्वर और याकूप का परमेश्वर हूँ वह तो मरे हुऊं का नहीं, परंतु जीवतों का परमिशर है। यह सुनकर लोग उसके उपदेश से चकित हुए। बड़ी और मुख्य आग्या तो यही है, और उसी के समान यह दूसरी भी है, कि तु अपने पडोसी से अपने समान प्रेम रख, यही दो आग्याएं सारी विवस्था और भविश्दक्ताओं का आधार हैं। प्रभू क्यों कहता है? कि प्रभू ने मेरे प्रभू से कहा, मेरे दाही ने बैठ, जब तक कि मैं तेरे बैरियों को तेरे पाउं के नीचे न कर दूँ। भला, जब दाउद उसे प्रभू कहता है, तो वे उसका पुत्र क्यों कर ठेरा? उसके उत्तर में कोई भी एक बात न कह सका, परन्तु उस दिन से किसी को फिर उससे कुछ पूछने का हियाव न हुआ। झाल